Hello everyone, welcome to cook with Shagun. आज हम बनाएंगे sandwich dhokla और ये sandwich dhokla आज हम दो फ्लेवर में बना रहे हैं। तो कैसे ये बनता है और ये बिना दाल भिगोने के झंझट के बिना ही ये बन जाता है, एकदम इजी सिंपल वाला क्विक वाला ये नाश्ता है। तो आप इसे डिनर में भी ले सकते हो और जब आपको भूख लगे तब आप इसे बना सकते हो और खा सकते हो। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, तो ज़रूर एक बार इसे ट्राई करना। तो चलिए देखते हैं ये कैसे बनता है। सबसे पहले यहाँ पे लाल चटनी तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने सात से आठ जो सूखी मिर्च आती है वो ली है और एक चौथाई कप गर्म पानी में इसे भिगो के हमें पंद्रह मिनट के लिए साइड में रख देना है। दूसरी तरफ ढोकले का बैटर तैयार करेंगे। तो दो कप यहाँ पे सूजी ली है, जो मेज़रिंग कप आते हैं उससे नाप के मैंने लिया है। आपके पास ना हो तो आप एक कटोरी ले लीजिए और उसके माप के अनुसार आप ले सकते हो। तो यहाँ पे दो कप मैंने छाछ ली है और ये छाछ एकदम खट्टी वाली है, घर पे बनाई हुई है, तो आपको खट्टी छाछ का ही यूज़ करना है। उसके बाद यहाँ पे आधा कप पानी डाला है और इन तीनों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसमें कोई लम्स ना रहे उसी तरह से हमें इसे मिक्स करना है। अब हम क्या करेंगे, इसे ढकने के बाद 30 मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे। तो जो सूजी है वो पानी और छाछ एब्सॉर्ब कर लेगा और एक अच्छा सा ढोकले का बैटर रेडी हो जाएगा। तो आप इसे रेस्ट पे रख दीजिए 30 मिनट के लिए। जो लाल सूखी मिर्च है वो भी पानी में नरम हो चुकी है, तो उसकी हम चटनी तैयार करेंगे। तो एक मिक्सी जार ले लीजिए, उसके अंदर ये भिगोई हुई लाल मिर्च डाल दीजिए और आठ से नौ लहसुन की कलियाँ डाल दीजिए। यहाँ पे जो लहसुन की कलियाँ मैंने यूज़ की है वो थोड़ी बड़ी वाली है, आपके पास थोड़ी छोटा लहसुन हो तो आप थोड़ी कलियाँ ज़्यादा इसमें डाल दीजिए। उसके बाद मैंने एक बड़ा चम्मच यहाँ पे डाला है जीरा, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर डाला है और थोड़ा सा गुड़ डाला है। दो बड़े चम्मच यहाँ पे गुड़ डाला है, आप शुगर का भी यूज़ कर सकते हो। आधी छोटी चम्मच नमक डाला है और दो बड़े चम्मच पानी डाल के हम इसे चला लेंगे। तो ये जो लाल लहसुन वाली चटनी है हमारी रेडी हो जाएगी ढोकले के लिए। तो इसे आप साइड में कर दीजिए। उसके बाद हम हरी चटनी तैयार करेंगे। तो उसके लिए फ्रेश हरिया हरा धनिया ले लीजिए। एक कप यहाँ पे धनिया लिया है और उसे अच्छी तरह से पानी से साफ़ कर लिया है। उसके बाद इसे मिक्सर जार में डाल के एक बड़ी चम्मच नींबू का रस डाल दीजिए और यहाँ पे तीन मैंने हरी मिर्च ली है, ये तीखी वाली है, आप तीखा कम खाते हो तो दो कर दीजिए। और दो बड़े चम्मच यहाँ पे सींगदाना लिया है, ये भुना हुआ नहीं है, कच्चा है। दो छोटे टुकड़े अदरक के डाले हैं, दो बड़ी चम्मच यहाँ पे चीनी डाली है और आधी छोटी चम्मच नमक डाला है। उसके बाद पाँच से छः चम्मच बड़े चम्मच पानी डाल के इसे मिक्सी में पीस लीजिए। तो ये जो हरी चटनी हमारी रेडी हो चुकी है। तो ढोकले के लिए हमने यहाँ पे लहसुन और मिर्च की चटनी बनाई है और ये ग्रीन वाली चटनी बनाई है। उसके बाद जो बैटर हमने बनाया था सूजी का, वो भी रेडी हो चुका है। सूजी है वो भी अच्छी तरह से फूल चुकी है, पर हमें इससे थोड़ा लूज़ करना है बैटर को। तो यहाँ पे पाँच छः बड़े चम्मच मैं पानी डालूँगी और फिर से इसे मिक्स कर दूँगी। तो ये जो बैटर है ढोकले का एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी वाला हमें यहाँ पे मिल चुका है। बस आप इसे और ज़्यादा पतला मत करिएगा, यही रखना, तो ये एकदम परफेक्ट है। तो तो सैंडविच ढोकले के लिए दो चटनियाँ भी रेडी है और ये ढोकले का बैटर भी रेडी है। तो दूसरी तरफ मैंने क्या किया है, एक बड़े से कढ़ाई में मैंने पानी उबलने के लिए छोड़ दिया है। तो 10 मिनट के लिए उसमें हम पानी गर्म करेंगे। और दूसरी तरफ एक केक टिन लिया है, उसको मैंने तेल की मदद से ग्रीस कर लिया है। आप ये ढोकले प्लेट में भी बना सकते हो, पर मैंने इसे केक टिन में बनाया है। तो ऑयल एक अच्छी तरह से केक टिन में लग जाना चाहिए, वरना क्या होगा कि ढोकले बाहर इजीली नहीं निकलेंगे। एक छोटे से बाउल में मैंने एक कप के करीब इसमें ढोकले का जो बैटर है वो डाला है। उसके अंदर जो इनो आता है तो एक चौथाई छोटी चम्मच इनो डाला है और एक चौथाई चम्मच इसमें नमक डाला है, क्योंकि नमक हमने बैटर में नहीं डाला था। तो इसको मिक्स करेंगे, ओवर मिक्स नहीं करना है, बस एकदम धीरे से इसे मिक्स करेंगे। और जो ग्रीस किया हुआ केक टिन था उसके अंदर हम ढोकले का जो ये बैटर बनाया हमने वाइट वाला वो डाल देंगे। तो दूसरी तरफ ये पानी है वो भी हमारा गर्म हो चुका है। तो ये जो केक टिन है हम उस कढ़ाई में रख देंगे। उसके बाद यहाँ पे हम जो ऊपर का ढक्कन है वो ढकेंगे, लेकिन आपको क्या करना है, ढक्कन में इस तरह से कपड़ा लगा देना है, वरना क्या होगा कि जैसे ढोकले स्टीम हो गए और उसका जो पानी निकलेगा उससे ढोकले के ऊपर गिरेगा तो हमारा ढोकला अच्छा नहीं बनेगा। तो आपको इस तरह से करना है और उसे पाँच मिनट के लिए फुल हाई फ्लेम पे आपको इसे पकाना है। दूसरी तरफ उसी बाउल में मैंने फिर से एक कप ढोकले का बैटर लिया है और उसके अंदर जो हरी चटनी थी वो मैंने पूरी की पूरी डाल दी है। और इसमें भी हम एक चौथाई छोटी चम्मच नमक डालेंगे और एक चौथाई छोटी चम्मच इसमें इनो यानी कि फ्रूट सॉल्ट डालेंगे और इसे भी हम मिक्स करेंगे। तो ये जो सैंडविच ढोकले में जो ग्रीन कलर का पार्ट होता है बस यही है। तो दूसरी तरफ हमारा जो ढोकला है पाँच मिनट में वो भी स्टीम हो चुका है और उसके ऊपर हम ये ग्रीन वाला जो बैटर है उसका लेयर करेंगे। तो पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हो अच्छी तरह से ये स्टीम हो चुका है। आप क्या करिएगा, चाकू की मदद से चेक करिएगा कि अगर चाकू में जो बैटर चिपकेगा तो आपका dhokla स्टीम नहीं हुआ होगा, तो आप इसे फिर से कर दीजिए। तो ये स्टीम होने के बाद ग्रीन लेयर आप इसे लगा दीजिए। फिर से इसे पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे इसे स्टीम करने के लिए छोड़ दीजिए। दूसरी तरफ हम मैंने फिर से थोड़ा सा बैटर लिया है एक कप जितना, और इसमें भी मैंने फ्रूट सॉल्ट और जो सॉल्ट है दोनों इसमें ऐड किया है, उसी नाप से ही मैंने यहाँ पे डाला है। तो इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो पाँच मिनट के बाद जो ग्रीन लेयर था वो भी हमारा स्टीम हो चुका है। तो उसके ऊपर ये वाइट वाला जो बैटर है वो हम फैलाएंगे। इसे भी हम हाई फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए स्टीम करने के लिए छोड़ देंगे। दूसरी तरफ अब हम बनाएंगे रेड वाला बैटर। तो इसमें भी मैंने क्या किया है, एक कप यहाँ पे मैंने बैटर ले लिया है और उसके अंदर जो लाल चटनी हमने बनाई थी लहसुन वाली वो ऐड कर दी है, और इसमें भी थोड़ा सा नमक और जो इनो है इनो था वो डाल के इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। तो पाँच मिनट में वो भी हमारा स्टीम हो चुका है वाइट लेयर। तो उसके ऊपर ये जो रेड चटनी वाला लेयर है सूजी का बैटर वाला वो हम इसके ऊपर फैला देंगे और फिर से हम इसे पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे स्टीम करने के लिए छोड़ देंगे। तो बस इसी प्रोसेस से वन बाय वन बाय इस तरह से हमें करना है ढोकले को। और ये dhokla सूजी का है तो ये फटाफट स्टीम हो जाएगा, इसमें बहुत टाइम नहीं लगता है। तो दूसरी तरफ हम क्या करेंगे, अब ऊपर का जो टॉप का वाइट लेयर है वो तैयार करेंगे। तो वो भी हमने जो पहले बनाया था सिंपल उसी तरह से इस बैटर में मैंने फ्रूट सॉल्ट डाला है और थोड़ा सा नमक डाला है और इसे मिक्स किया है। तो वो भी पक चुका है, रेड वाला जो लेयर था वो भी, उसके ऊपर हम ये वाइट वाला फिर से फैला देंगे और फिर से हम पंद्रह मिनट के लिए इसे हाई फ्लेम पे हम स्टीम करेंगे। तो ये जो dhokla है sandwich dhokla हमारा रेडी है। एकदम आसान तरीके से बनता है और खाने में बहुत ही बढ़िया बनता है। आप जो फरसान की दुकान से लाते हो उससे भी ये बहुत टेस्टी बनता है। आप घर पे ज़रूर एक बार इसे ट्राई करना। तो देख सकते हो पंद्रह मिनट के बाद मैं चाकू की मदद से चेक कर रही हूँ तो ये जो चाकू एकदम क्लियर आ रहा है, इसका मतलब कि dhokla अच्छी तरह से स्टीम हो चुका है। तो इसे बाहर निकालेंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। ठंडा हो रहा है तब तक हम इसका तड़का तैयार करेंगे। तो एक पैन में मैंने तीन बड़े चम्मच तेल लिया है। तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए उसके बाद यहाँ पे हम राई डालेंगे। तो आधी बड़ी चम्मच मैंने राई डाली है। राई इस अच्छी तरह से फूट जाए इसमें, उसके बाद मैंने एक चौथाई छोटी चम्मच जो ज़ीरा आता है वो डाला है, एक चौथाई चम्मच छोटी हींग डाली है, थोड़े से करी पत्ते डाले हैं और यहाँ पे हरी मिर्ची भी डाली है काट के। आप कम ज़्यादा इसे कर सकते हो। अच्छी तरह से इन सबको हम भून लेंगे।
दो बड़े चम्मच यहाँ पे मैंने तिल डाला है, जो वाइट तिल आता है वो इसमें डाला है और इन सबको अच्छी तरह से हम भून लेंगे। उसके बाद यहाँ पे एक छोटा चम्मच मैंने नींबू का जूस डाला है। उसके बाद दो बड़े चम्मच यहाँ पे चीनी डाली है। इन सबको अच्छी तरह से मिलाएंगे और इसमें एक कप पानी डाला है। पानी डालने के बाद यहाँ पे मैंने इसे बॉईल होने के लिए रखा है। करीबन हमें इसे दो तीन मिनट के लिए खौलने देना है। और ये हमारा जो तड़का है ढोकले का, sandwich dhokla का, एकदम रेडी है। तो दो मिनट के बाद हम गैस बंद कर देंगे। तो ये dhokla एकदम ठंडा हो चुका है और ये आप देख सकते हो कि हाथों की मदद से भी ये किनारे छूट रहे हैं इसके। तो हम इसे स्क्वायर पीसेस में कट करेंगे और आप चाहो तो क्या करिए, इसे पूरा सा बाहर भी निकाल सकते हो, उसके बाद आप इसे कट कर सकते हो। आप इसे थोड़ा सा ज़्यादा ठंडा होने देना, उसके बाद ही कट करना। मैंने थोड़ा गरम-गरम में कट किया था तो ये थोड़ा सा चिपक रहा था, तो आप इसे एकदम ठंडा होने के बाद ही इसे कट करना। तो कट करने के बाद जो गरम-गरम हमारा जो तड़का है वो इसमें हम डाल देंगे और ये जो पूरा पानी है तड़के का वो dhokla एब्सॉर्ब कर लेगा। आप इस तरह से किनारे से चाकू की मदद से भी कर सकते हो तो पानी है जो नीचे चला जाएगा। इससे जो dhokla है एकदम सॉफ्ट बनता है और जो खट्टा और मीठा इसका टेस्ट है वो ढोकले में चला जाएगा। ये ढोकले को बाहर निकालते हैं, उसके लेयर भी अच्छी तरह से सेट हो चुके थे। वैसे तो ये dhokla जो ग्रीन चटनी हमने बनाई थी धनिया की, उससे से ही बनता है, पर आज मैंने कुछ अलग ट्राई किया है। मैंने लहसुन और सूखी लाल मिर्च की चटनी और ये धनिया की चटनी दोनों के साथ में मैंने ये बनाया है और इन दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लग रहा था। dhokla रियली खाने में बहुत ही टेस्टी लग रहा था। आप ज़रूर इसे ट्राई करना एक बार घर पे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब का जो बटन है उसके ऊपर क्लिक कर दीजिए, ये बिल्कुल फ्री है। इससे क्या होगा कि मैं जैसे कोई नया वीडियो अपलोड करूँगी आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। और इस वीडियो को लाइक करना पसंद आया हो और शेयर भी करना आपके फ्रेंड और फैमिली ग्रुप में। Thank you for watching.